जय हिंद विद्यार्थियों, आप सभी का भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन platform Unacademy पर बहुत बहुत स्वागत है। आइए विद्यार्थियों, आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, मालवा के परमार वंश। तो आज से हम मध्य प्रदेश के प्रमुख राजवंशों की सीरीज चालू करने जा रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले जो है आज परमार वंश पर बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में परमार वंश किस प्रकार से स्थापित हुआ, यह सारी बातें हमें यहाँ पर करनी है। प्रमुख शासक कौन-कौन हुए उन पर भी हम यहाँ पर विशेष बात करने वाले हैं। अच्छा, देखा जाए तो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से यह बहुत महत्वपूर्ण राजवंश है। विगत कई वर्षों से यहां पर क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। साथ ही यदि हम बात करते हैं मेंस की, तो मेंस सिलेबस में कहीं भी परमार वंश डिफाइन नहीं किया गया है, तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, लेकिन प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लगातार हम देख रहे हैं कि राजा भोज और परमार वंश से यहां पर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं परमार वंश को। और परमार वंश पढ़ने के पूर्व मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूं कि अनअकैडमी द्वारा वर्तमान पर आप सभी को कुछ विशेष ऑफर्स दिए जा रहे हैं। यदि आप 28 तारीख के पूर्व Subscription लेते हैं तो लगभग 20% को की आपको छूट मिलने वाली है। साथ ही 3 महीने का आपको यहां पर एक्सटेंशन भी मिलेगा। साथ ही विद्यार्थियों यहां पर समझिएगा कि आप व्यापम या एमपीपीबी का कोई भी कोर्स परचेज करते हैं तो उस पर भी आपको 20% की छूट दी जा रही है। साथ ही आप यहां पर प्रोमो कोड S10 का प्रयोग कर सकते हैं, तो S10 का प्रयोग करने से आपको 20% जो है वह छूट मिलेगी। चलिए, साथ ही यदि हम बात करते हैं आपके पीएससी के लिए अनअकैडमी के द्वारा वर्तमान पर एक रैपिड रिवीजन बैच चलाया जा रहा है। यह रैपिड रिवीजन बैच जो है वह टारगेटेड बैच एक प्रकार से देखा जाए वर्ष 2022 के लिए, जो आपको मिनिमम प्राइस में यहां पर मिल रहा है। साथ ही पटवारी के लिए टारगेटेड बैच है यहां पर, याद रखिएगा। तो यहां पर केवल 749 में आपको पटवारी का बैच यहां पर मिल रहा है। तो आइए अब एक और चीज समझ लेते हैं महत्वपूर्ण कि अनअकैडमी के द्वारा आप सभी को टेस्ट सीरीज जो है प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें 10 यूनिट टेस्ट हैं और 10 जो है आपके एफएलटीज यहां पर प्रोवाइड की जा रही हैं। तो आइए विद्यार्थियों, अब हम अपने विषय को प्रारंभ करते हैं और सबसे पहले समझते हैं परमार वंश को। समझने के पूर्व हम सबसे पहले समझते हैं कि हमें परमार वंश समझने के पूर्व मालवा की जो भी राजनीतिक स्थितियां हैं उसको समझना बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, हमें समझना है परमार वंश, लेकिन परमार वंश स्थापित कहाँ हुआ? मालवा पर हुआ। तो मालवा पर उनके पूर्व किसका शासन हुआ करता था और किस प्रकार से मालवा पर परमार वंश स्थापित हुआ, उस पर हमें थोड़ा सा यहां पर जोर देना होगा, समझना होगा। तो सबसे पहले अगर हम मालवा की राजनीतिक स्थिति समझते हैं, राजनीतिक स्थिति समझते हैं, अगर हम यहां पर की राजनीतिक स्थिति की बात करते हैं तो उस टाइम पर राजनीतिक स्थिति में हम सबसे पहले समझते हैं कि मालवा पर जो है आपका गुर्जर प्रतिहारों का शासन हुआ करता था। तो याद रखिएगा, गुर्जर प्रतिहार जो है यहां पर शासन कर रहे थे। साथ ही गुर्जर गुर्जर प्रतिहार यहां पर वास्तव में सामंत के रूप में थे। और किसके सामंत हुआ करते थे? तो यह राष्ट्रकूटों के सामंत हुआ करते थे। तो याद रखिएगा, यह राष्ट्रकूटों के सामंत के रूप में प्रारंभ में शासन कर रहे थे। अब इस बात की जानकारी हमें कैसे मिलती है कि यह जो है किसके सामंत हुआ करते थे? आपके गुर्जर प्रतिहारों के। तो इसकी जानकारी हमें दो महत्वपूर्ण चीजों से मिलती है। पहला है आपका राष्ट्रकूटों के ताम्रपत्र अभिलेख से, राष्ट्रकूटों के ताम्रपत्र अभिलेख से। साथ ही यदि हम बात करते हैं बेटा कि यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ है हरिवंश, हरिवंश पुराण, जिससे हमें यह जानकारी मिली है कि आपके राष्ट्रकूटों के सामंत के रूप में मालवा पर गुर्जर प्रतिहारों ने शासन किया था। ठीक है, यहां तक थोड़ा समझ में आ रहा है कि सबसे पहले मालवा पर जो है यही देखा जाए तो गुर्जर प्रतिहार शासन कर रहे थे राष्ट्रकूटों के सामंत के रूप में, उसकी जानकारी हमें ताम्रपत्रों से मिली है और हरिवंश पुराण नामक ग्रंथ से इसकी जानकारी मिली है। अब आगे जाकर के बेटा एक आपका त्रिपक्षीय संघर्ष देखने मिलता है। तो यह एक प्रकार से त्रिपक्षीय जो संघर्ष था, तो त्रिपक्षीय संघर्ष जो है वो हम देखते हैं तीन प्रमुख राजवंशों के मध्य हो रहा था। एक है आपके प्रतिहार, पाल और तीसरे हैं राष्ट्रकूट।
तो इन तीनों वंशों के मध्य जो है कन्नौज पर अधिकार करने के लिए, कहां पर? कन्नौज पर अधिकार करने के लिए एक लंबे समय तक युद्ध चलते रहे, जिसे त्रिपक्षीय संघर्ष के नाम से भी जाना जाता है। तो अब त्रिपक्षीय संघर्ष चल रहा था भारत में, राजनीतिक उथल-पुथल लगी हुई थी भारत में, साथ ही यहां पर अब जो है कुछ नए राजवंशों का उदय भी होने वाला है। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि अब मालवा पर, याद रखिएगा, अब मालवा पर अधिकार राष्ट्रकूटों का हो गया है और मालवा पर कर वसूलने के लिए, याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, टैक्स वसूलने के लिए कि आप टैक्स वसूलिए और हमको दीजिए, उसके लिए यहां पर सामंत की नियुक्ति की गई। याद रखिए सामंती व्यवस्था यही थी कि राजा के अधीन यहां पर एक प्रशासक नियुक्त किया जाता था जो टैक्स वसूल करके राजा तक पहुंचाता था। ठीक है, तो याद रखिएगा यहां पर सामंत की नियुक्ति की गई और सामंत के रूप में नियुक्त किए गए उपेंद्र, उपेंद्र राज कृष्ण, सॉरी कृष्णराज, याद रखिएगा कृष्णराज या उपेंद्र नाम दोनों मिलता है। इनको यहां पर सामंती दी गई थी 719 एडी में। तो यहां पर अब हम देख रहे हैं परमार वंश का इतिहास प्रारंभ हो जाता है 8वीं शताब्दी के आसपास। तो यहां से 8वीं शताब्दी से परमार वंश का शासन प्रारंभ हो गया है और यह लगभग 400-500 वर्ष के आसपास, 400 वर्ष के आसपास यहां पर शासन करने वाले हैं। तो 400-500 वर्ष जो है अब यहां पर मालवा पर शासन किसका होगा, परमार वंश का शासन होने वाला है। चलिए, तो अब हम परवाज, परमार वंश जाने के पूर्व कुछ और बातें जान लेते हैं कि अब इनकी उत्पत्ति को लेकर क्या सिद्धांत है। तो परमार वंश की उत्पत्ति को लेकर, परमार वंश की उत्पत्ति को लेकर के अलग-अलग इतिहासकार अलग-अलग मत देते हैं, लेकिन यहां पर यदि देखा जाए तो आज भी इतिहासकारों में इस बात पर मतभेद है कि इनकी उत्पत्ति कहां से हुई। ठीक है, तो यदि हम बात करते हैं तो सर्वमान्य माना जाता है कि इनकी उत्पत्ति जो है अग्नि कुंड से मानी गई है। इनकी उत्पत्ति कहां से मानी गई है? अग्नि कुंड से मानी गई है। ज्यादातर इतिहासकार मानते हैं कि उनकी उत्पत्ति कहां से हुई है? अग्नि कुंड से हुई है। लेकिन वहीं आज यदि वर्तमान के इतिहासकारों की, आधुनिक इतिहासकारों की बात करते हैं तो आधुनिक इतिहासकार यह बात कहते हैं कि यह केवल एक काल्पनिक बात है यह वास्तव में नहीं हो सकता है। लेकिन प्राचीन इतिहासकारों की यदि हम बात करते हैं तो वो सभी जो है इस बात को मानते हैं कि इनकी उत्पत्ति कहां से हुई थी, अग्निकुंड से हुई थी। लेकिन इस बात को कौन नकारते हैं? वर्तमान आधुनिक जो इतिहासकार हैं वो इस बात को नकारते हैं कि इनकी उत्पत्ति अग्निकुंड से कैसे हो सकती है। तो चलिए अब यहां पर एक और चीज समझ लेते हैं कि बहुत सारे ऐसे अभिलेख हैं जहां से जानकारी मिलती है कि इनकी उत्पत्ति कहां से मानी गई है, अग्निकुंड से। सबसे पहला है उदयपुर प्रशस्ति, नागपुर प्रशस्ति, साथ ही आपका बसंतगढ़ अभिलेख। यह तीनों अभिलेख इस बात की पुष्टि करते हैं कि इनकी उत्पत्ति कहां से मानी जाती है, इनकी उत्पत्ति मानी जाती है अग्निकुंड से। साथ ही बहुत बड़े लेखक जो हुए उन सभी ने, जैसे नवसह सांग चरित, नवसह सांग चरित जो है पद्मगुप्त की थी, उसमें भी इस बात को माना है पद्मगुप्त कृत है। साथ ही अबुल फजल ने जो अपनी आईने अकबरी लिखी है, उस आईने अकबरी में भी इस बात को माना है कि इनकी उत्पत्ति कहां से हुई है, अग्नि कुंड से हुई है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं। अब बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न जो है कई बार पूछे जाते हैं साक्ष्य से कि इस वंश की जानकारी या इस वंश के साक्ष्य हमें कहां से प्राप्त होते हैं। पहले भी परमार वंश पर यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि परमार वंश के इतिहास के बारे में जानकारी किन किन चीजों से मिली है या किन अभिलेखों से प्राप्त हुई है या कौन सी किताबें हैं, कौन सी आपकी बुक्स हैं जहां से परमार वंश की आपकी राजधानी या उनके शासकों के बारे में जानकारी मिलती है। चलिए तो समझते हैं। सबसे पहले यहां पर कुछ अभिलेख है जिससे हमें जानकारी प्राप्त होती है किसके बारे में, परमार वंश के बारे में। पहला है बेटा आपका हरसोल अभिलेख। यह हरसोल अभिलेख जो है सीयक द्वितीय के शासनकाल का है। तो याद रखिएगा इनके शासनकाल का है, सीयक द्वितीय के शासनकाल का हरसोल अभिलेख है। इससे भी बहुत कुछ जानकारी प्राप्त होती है। साथ ही उदयपुर प्रशस्ति जो है इससे भी बहुत कुछ साक्ष्य प्राप्त हुए हैं हमें किसके, परमार वंश के। ठीक है, देखिए अब ऑब्वियस सी बात है कोई व्यक्ति है तो नहीं जो बता पाएगी परमार वंश में कैसा था। हम अभिलेख हैं उससे पता लगाते हैं कि अभिलेख से पता लगता है कि कहां तक इनका क्षेत्र विस्तार रहा होगा, कहां तक इनका एक प्रकार से साम्राज्य विस्तार रहा होगा। साथ ही बुकों से इनके शासकों के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, कि कौन शासक किसके बाद आया, किसने किससे युद्ध लड़ा, इसके बाद साम्राज्य विस्तार किसने किया, किस चीज का निर्माण किसने किया, यह सारी जानकारी हमें साक्ष्यों से ही मिलती है। तो याद रखिएगा अब यहां पर कुछ बुकें या किताबों के रूप में हमें कुछ साक्ष्य मिले हैं, जिसमें से पहली महत्वपूर्ण किताब है नवसह सांग चरित।
नवसहस्रांग चरित जो है यह पद्मगुप्त द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई है? पद्मगुप्त के द्वारा यह लिखी गई। और पद्मगुप्त जो है यह दरबारी कवि हुआ करते थे, या यह विद्वान किसके दरबार में हुआ करते थे? तो यह सिंधु राज के दरबार में थे, सिंधु राज के दरबार में हुआ करते थे। ठीक, साथ ही यदि हम बात करते हैं, एक और भी महत्वपूर्ण है कि यहां पर एक जैन ग्रंथ है प्रबंध चिंतामणि नामक जैन ग्रंथ, जिसकी रचना की थी मेरु तुंग ने। यह भी जानकारी का स्रोत है आपके परमार वंश की। साथ ही अबुल फजल जो कि नवरत्न थे अकबर के, उन्होंने किताब लिखी आईने अकबरी। इस आईने अकबरी में भी उन्होंने परमार वंश के इतिहास के बारे में बहुत कुछ लिखा है। तो यहां से भी हमें बहुत कुछ जानकारी प्राप्त होती है किसके? आईने अकबरी से। ठीक, जो किसने लिखी है? अबुल फजल ने लिखी है। तो हमने बहुत महत्वपूर्ण बातें यहां पर देखी। सबसे पहले यहां पर दो बहुत महत्वपूर्ण अभिलेख की हमने बात की है। सबसे पहला है हरसोल अभिलेख और दूसरा है उदयपुर प्रशस्ति, जो बहुत महत्वपूर्ण है, जहां से हमें जानकारी मिली है। ती, तीन किताबों के बारे में हमने यहां पर देखा, नवसहस्रांग चरित जो कि पद्मगुप्त की है, और पद्मगुप्त जो है किसके दरबार में थे? सिंधु राज के दरबार में हुआ करते थे। वहीं इसके बाद हमने जो है विद्यार्थियों दूसरी महत्वपूर्ण किताब जो है वो देखी है आपकी प्रबंध चिंतामणि, जो एक प्रकार का जैन ग्रंथ था जिसे जो है मेरु तुंग ने लिखा है। इसके अलावा दूसरी हमने देखा यहाँ पर आईने अकबरी जो कि अबुल फजल ने लिखी है। यह जानकारी के स्रोत हैं परमार वंश के। अब हम परमार वंश के प्रमुख शासक कौन-कौन देखने वाले हैं उस पर बात कर लेते हैं। तो यहाँ महत्वपूर्ण शासकों पे सबसे पहले हम उपेंद्र यानी कि संस्थापक के बारे में देखेंगे। इनका नाम कृष्णराज भी देखने मिलता है। इसके पश्चात हम सियक द्वितीय, याद रखिएगा केवल हम महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण शासकों की यहाँ पर बात करेंगे। ऐसे देखा जाए तो बहुत सारे शासक हैं लेकिन उतने सारे इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे अभी प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण शासक हैं उन पर हम यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम उपेंद्र पर बात करने वाले हैं, फिर हम हर्ष या सियक द्वितीय शासक पर बात करेंगे, इनके बारे में जानेंगे। फिर हम वाक्पति द्वितीय के बारे में जानेंगे, फिर हम सिंधुराज पढ़ेंगे, इसके बाद राजा भोज के बारे में पढ़ने वाले हैं, और फिर उदयादित्य और अंतिम शासक हुए महलक देव। ठीक है, तो इस प्रकार से कुछ महत्वपूर्ण शासक हम पढ़ेंगे कि किन शासकों ने क्या महत्वपूर्ण कार्य करवाए हैं, या इनके समय के क्या-क्या साक्ष्य हमें प्राप्त होते हैं, या इन्होंने क्या महत्वपूर्ण युद्ध लड़े। ये सारी बातें आज हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, संस्थापक उपेंद्र के बारे में पढ़ते हैं। तो हमने यह बात समझ ली थी कि राष्ट्रकूटों ने इन्हें सामंत बनाया, और उस समय जिस समय इन्हें सामंत बनाया गया राष्ट्रकूट शासक हुआ करते थे गोविंद्र तृतीय। तो याद रखिएगा गोविंद्र तृतीय ने ही कृष्णराज को एक सामंती दी थी, सामंत बनाया था कहां का?
मालवा का। तो याद रखिएगा मालवा की इन्हें सामंती प्राप्त हुई और किससे प्राप्त हुई है? आपके गोविंद तृतीय से प्राप्त हुई थी। तो गोविंद तृतीय इनको सामंती प्रदान करने वाले हैं। इसके साथ ही उपेंद्र अपने साम्राज्य का धीरे-धीरे विस्तार भी करेंगे और तो और यह अपनी राजधानी बनाने वाले हैं उज्जैन को। तो याद रखिएगा प्रारंभ में इनकी राजधानी प्रारंभ में इनकी राजधानी कहाँ हुआ करती थी? उज्जैन में हुआ करती थी। तो इन्होंने अपना साम्राज्य मालवा क्षेत्र में विस्तृत करना प्रारंभ कर दिया और यहाँ पर उज्जैन को अपनी राजधानी बनाया। इनके बाद एक महत्वपूर्ण शासक आने वाले हैं बैरी सिंह द्वितीय। बैरी सिंह द्वितीय की महत्वपूर्ण केवल एक बात है कि इन्होंने राजधानी परिवर्तन की थी। उज्जैन से धार यह अपनी राजधानी को लेकर गए थे। ठीक है, तो धार से उज्जैन जो है राजनीति को कौन, सॉरी राजधानी को कौन लेकर जाएंगे? यहां पर आपके बैरी द्वितीय लेकर जाएंगे। तो अब बैरी द्वितीय के पश्चात यदि हम बात करते हैं तो बैरी द्वितीय के बाद जो है अब अगले शासक बनने वाले हैं आपके सीयक द्वितीय या हर्ष। अब हर्ष यदि देखें हम शासक कब बने तो 1940 के लगभग जो है यह शासक बनने वाले हैं। तो 1940 एडी के आसपास यह शासक बने थे। अब हुआ यह कि जब आपके सीयक द्वितीय यानी कि हर्ष, इनका एक और नाम भी मिलता है, हर्ष भी इनका नाम मिलता है, इसके अलावा सिंहदत्त करके भी एक इनका नाम मिलता है। तो दो इनके अन्य नाम भी है, हर्ष और आपके सिंहदत्त, ठीक है, अन्य नाम है इनके। इसके अलावा यदि बात करते हैं कि जिस समय यह शासक बने उस समय भारतीय राजनीति का संक्रमण काल चल रहा था। उस समय जो है पुराने राजवंश जितने थे वो सारे राजवंश धीरे-धीरे समाप्त हो रहे थे और जितने नए राजवंश थे उनका धीरे-धीरे उदय हो रहा था। तो हमने यहां देखा कि राजनीति का संक्रमण काल चल रहा है, पुराने राजवंशों का धीरे-धीरे पतन हो रहा है, वहीं जो है आपके नए राजवंश उदय हो रहे हैं, नए राजवंश स्थापित हो रहे हैं। ठीक, तो हमने यहां पर कुछ महत्वपूर्ण चीजें देखी। इसके साथ ही जैसे ही यह राजनीतिक परिस्थितियां जो चल रही थी और राष्ट्रकूट जो थे अब यहां धीरे-धीरे कमजोर होने प्रारंभ हो जाते हैं, धीरे-धीरे राष्ट्रकूटों का पतन होना प्रारंभ होता है। अब राष्ट्रकूट उस समय पर एक शासक हुए, याद रखिएगा, तो इनके समकालीन जो है राष्ट्रकूट शासक होंगे कृष्णा तृतीय। तो कृष्ण तृतीय से इन्होंने युद्ध लड़ा, आक्रमण किया, ठीक है, तो इनसे युद्ध लड़के इन्होंने कृष्णा तृतीय को पराजित भी किया। तो याद रखिए युद्ध लड़ा भी और इनको पराजित भी किया, ठीक है। पराजित करने के साथ साथ राष्ट्रकूटों की राजधानी उस समय, उस समय हुआ करती थी राष्ट्रकूटों की उस समय राजधानी हुआ करती थी मान्य खेत। तो मान्य खेत पर भी इन्होंने क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था। ठीक है, तो एक सबसे महत्वपूर्ण युद्ध था। ठीक, इस युद्ध में इन्होंने किसको पराजित किया? कृष्णा तृतीय को पराजित किया और पराजित करने के बाद राष्ट्रकूटों की ही राजधानी आपके मान्य खेत पर अधिकार कर लेंगे और यह पहला शासक हुए जिन्होंने स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर चुकी हैं। ठीक, तो अब स्वतंत्र सत्ता स्थापित किन्होंने की है परमारों की? तो वो है सीयक द्वितीय। तो याद रखिएगा सीयक द्वितीय प्रमुख हैं जिन्होंने स्वतंत्र सत्ता स्थापित की। इनके पहले के शासक स्वतंत्र सत्ता स्थापित नहीं कर पाए, वो सामंत के रूप में, राष्ट्रकूटों के सामंत के रूप में शासन कर रहे थे। अब यहां पर जो है आपके सीयक द्वितीय वो राष्ट्रकूटों से ही युद्ध लड़ेंगे, राष्ट्रकूटों को ही पराजित करेंगे और उनकी ही राजधानी पर अधिकार कर लेंगे और एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना करेंगे। तो याद रखिएगा आप यहां पर स्वतंत्र राज्य की स्थापना हो चुकी है। राष्ट्रकूट यहां पर जो है अब पराजित हो चुके थे और उनकी राजधानी पर भी परमारों का अधिकार हो चुका था। तो स्वतंत्र सत्ता स्थापित किसने की थी? आपके हर्ष या सीयक द्वितीय ने की। इसके अलावा ये प्रतापी शासकों में से एक हुए, या कहा जाए यह प्रथम प्रतापी शासक हुए, प्रथम प्रतापी शासक हुए। इसके अलावा इन्होंने दो महत्वपूर्ण उपाधियां भी धारण की थी। सबसे पहली है आपके महाराजाधिराज की उपाधि और दूसरी है महामंडलिक चूड़ामणि। ठीक है, महामंडलिक चूड़ामणिक नामक इन्होंने उपाधि को धारण किया था। तो हमने तीन चार महत्वपूर्ण बातें समझी। सबसे पहले जो है ये यही देखा जाए तो उसी समय राजनीति का संक्रमण काल चल रहा था। ये किसको ही पराजित करने वाले हैं? राष्ट्रकूटों को ही पराजित करेंगे और राष्ट्रकूटों को पराजित करने के बाद मान्यखेत पर अधिकार कर लेंगे, जो कि राजधानी किसकी थी? राष्ट्रकूटों की थी। उसके बाद हमने यहां पर बात की कि यह प्रतापी शासकों में से एक हुए जिन्होंने आपके महाराजाधिराज की उपाधि धारण की और महामंडलिक चूड़ामणि की इन्होंने उपाधि धारण की थी। ठीक है, अब देखा जाए तो सीयक द्वितीय के दो पुत्र थे। सीयक द्वितीय के दो पुत्र थे। पहले पुत्र हुए इनके सिंधराज, सिंधुराज, और दूसरे पुत्र थे इनके वाकपति मुंज।
कहा जाता है वाक्पति मुंज इनके दत्तक पुत्र थे। वास्तव में इनका नाम वाक्पति था और दूसरा नाम इनका मुंज था। बहुत कई जगहों पर वाक्पति मुंज भी मिलता है, कई जगह वाक्पति बस मिलता है। तो वाक्पति जो इनके पुत्र हुए, है ना, दत्तक पुत्र थे। कहा जाता है ये मुंज नामक घी, मुंज नामक घास पर प्राप्त हुए थे, इसलिए इनको जो है क्या कहा जाने लगा, मुंज कहा जाने लगा था। तो ये राजा को एक जगह पर मिले थे और इन्हें, राजा ने इन्हें एडॉप्ट किया और एडॉप्ट करके अपना पुत्र घोषित किया। और अब इसके बाद में यानी कि सियक द्वितीय के पास अर्थात हर्ष के पश्चात जो है अब अगले शासक कौन बनने वाले हैं, तो अगले शासक बनेंगे वाक्पति मुंज ही। ठीक है, तो अपने देखा सियक द्वितीय के बाद कौन बने, आपके वाक्पति मुंज, और वाक्पति मुंज के बाद शासक बनेंगे आपके सिंधुराज। तो यहां पर याद रखिएगा सिंधुराज जो है अब अगले शासक यहां पर बनेंगे। चलिए तो अब अगले राजा पर बात कर लेते हैं हम। तो वाक्पति मुंज अब अगले शासक बन चुके हैं। वाक्पति मुंज को आपका क्या कहा जाता है, मुंज या उप्पल नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, उप्पल या फिर इनको किस नाम से, मुंज के नाम से भी जाना जाता है। और तो और कहा जाता है कि मालवा का स्वर्णिम युग, याद रखिएगा मालवा का स्वर्णिम युग कब से चालू होता है, वाक्पति द्वितीय अर्थात मुंज के शासनकाल में ही प्रारंभ माना जाता है। इन्होंने जो है यहां पर देखा जाए बहुत सारे मंदिरों का निर्माण कराया था। इन्होंने महेश्वर, ओमकारेश्वर, उज्जैन आदि स्थानों पर बहुत सारे निर्माण कार्य कराए। और तो और कहा जाता है कि इन्होंने एक झील का निर्माण करवाया और उस झील का नाम इन्होंने मुंज सागर झील ही रखा, जो वर्तमान आपके मांडू अर्थात धार में स्थित है। तो याद याद रखिएगा मुंज सागर झील का निर्माण कराया था इन्होंने धार में। ठीक है, चलिए अब इनके विजय अभियान भी बहुत ज्यादा हैं। इन्होंने बहुत सारे युद्ध भी लड़े, उन पर भी बात करते हैं। उन युद्धों की विजय के पश्चात इन्होंने आपकी दो उपाधियां धारण की जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहली है पृथ्वी बल्लभ, श्री बल्लभ और अमोघ वर्ष नामक उपाधि इन्होंने धारण की थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी क्रम पर आगे समझते हैं चीजों को। चलिए अब इनके युद्ध अभियानों के बारे में समझ लेते हैं। तो वाक्पति मुंज या मुंज के बारे में हम बात कर रहे हैं, इनके युद्ध अभियान पर बात करते हैं।
इनके युद्ध अभियानों में सबसे पहले यदि महत्वपूर्ण है कि इन्होंने मालवा में हूर्णों को पराजित किया था, ठीक है, तो हूर्णों को पराजित किया है यहाँ पे, ठीक है, हूर्णों को पराजित किया था। इसके बाद यदि हम बात करते हैं कि इन्होंने आबू पर्वत पर भी अधिकार कर लिया था, आबू पर्वत तक इनका यानी कि आपका गुजरात राजस्थान वाला थोड़ा सा जो क्षेत्र है उस पर भी इन्होंने अधिकार कर लिया था, ठीक है, पर अधिकार किया। साथ ही इनके सात युद्ध हुए, ठीक है। अब चालुक्य शासक हुए, चालुक्य शासक जो थे तैलप द्वितीय, तैलप द्वितीय से इन्होंने सात बार युद्ध रहा। अब तैलप द्वितीय इन पर बार बार आक्रमण करते, छह बार तो तैलप द्वितीय क्या हुए, पराजित हुए, ठीक है, छह बार क्या हुए, ये पराजित हुए। लेकिन सातवीं बार जो है, जब सातवीं बार सेवेंथ बार जो है इन्होंने आक्रमण किया परमार पर, तब इन्होंने किसको कब्जे में कर लिया, एक प्रकार से बंदी बना लिया वाकपति मुंज को, यानी कि वाकपति द्वितीय को यह कब्जे में ले लेते हैं, इनको बंदी बना लेते हैं। तो याद रखिएगा तीन महत्वपूर्ण युद्ध है। पहले है हूर्णों को पराजित किया था इन्होंने, दूसरा जो है आबू पर्वत पर अधिकार किया था, तीसरा जो है चालुक्य शासक तैलप से इन्होंने युद्ध लड़ा, और तैलप द्वितीय से इन्होंने सात बार युद्ध लड़ा। छह बार तो इन्होंने तैलप द्वितीय को हरा दिया, वाकपति मुंज ने किसको पराजित कर दिया, तैलप द्वितीय को पराजित कर दिया। लेकिन सातवीं बार जो है तैलप द्वितीय गिरफ्तार कर लेते हैं, बंदी बना लेते हैं किसको, वाकपति मुंज को। अब वाकपति मुंज जो है वो कब्जे पर थे उनके, उस समय पर राज गृह में उनको जो है एक प्रकार से देखा राज दरबार में पेश किया गया और तैलप द्वितीय ने उनको मृत्यु दंड दे दिया। अब यहां पर मृत्यु हो चुकी है किसकी, आपके वाकपति मुंज की। तो वाकपति मुंज के बाद इनके भाई शासक बनेंगे। तो याद रखिएगा इनके भाई हुए कौन, अभी देखा था हमने सिंध सिंधुराज, ठीक है, इनके भाई हुए सिंधुराज। तो अब अगले शासक कौन बनेंगे, सिंधुराज ही यहां पर शासक करेंगे। अब सिंधुराज भी अपने भाई की भांति ही साम्राज्य विस्तार की नीति अपनाने वाले हैं। ये भी जो है सबसे पहले अपने भाई के द्वारा हारे हुए क्षेत्र को चालुक्यों से वापस छीनेंगे। तो अब हम सबसे पहले यदि हम बात करते हैं तो इनके यानी कि सिंधराज जो हैं, सिंधुराज, इनके विजय अभियान या इनके युद्ध पर बात कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इन्होंने चालुक्यों को पराजित किया और चालुक्यों को पराजित कर अपने भाई द्वारा हारे हुए क्षेत्र को इन्होंने वापस प्राप्त किया। इसके बाद दूसरी बात करते, इन्होंने भी जो है हूणों को पराजित किया था और इस बात की जानकारी हमें किससे मिलती है? इसकी जानकारी मिलती है उदयपुर प्रशस्ति से। उदयपुर उदयपुर प्रशस्ति जो है उससे हमें इस बात की जानकारी मिलती है कि इन्होंने हूणों को भी पराजित किया था, साथ ही इन्होंने जो है यहाँ पर चालुक्यों को भी पराजित कर अपने क्षेत्र को वापस छीना था। किससे? एक प्रकार से देखा जाए तो किससे? आपके चालुक्यों से वापस इन्होंने छीना था, जो भाई ने इनका क्षेत्र हार गए थे। इसके अलावा यदि हम बात करते हैं तो इन्होंने एक और अधिकार किया था कौशल प्रदेश पर। यह कौशल प्रदेश जो है आपका कहाँ वर्तमान पर? कौशल प्रदेश जो है वर्तमान छत्तीसगढ़ जो है उस क्षेत्र में हुआ करता था। तो इन्होंने कौशल प्रदेश पर भी अधिकार किया था और कौशल प्रदेश पर अधिकार की जानकारी हमें प्राप्त मिल होती है, यानी कि यहाँ की जानकारी जो है वो हमें मिलती है कि इन्होंने इस पर अधिकार किया, वो मिलती है रतनपुर या रतन रतनपुर अभिलेख से। ठीक है, तो याद रखिएगा रतनपुर अभिलेख से यह जानकारी मिलती है कि इन्होंने कौशल प्रदेश पर भी अधिकार किया था। प्रशस्ति आपके उदयपुर प्रशस्ति की जानकारी मिली कि इन्होंने हूणों को पराजित किया था। तो यह बहुत कुछ जानकारी हमें जो है इस समय पर इनके शासनकाल की प्राप्त होती है। इसके बाद इनका अंतिम युद्ध होगा, उस पर बात कर लेते हैं अपन। एक और युद्ध है, उस पर बात करेंगे दो मिनट रुककर। तो सिंधुराज जो है अपने भाई के बाद जो है शासक बने थे। इसके अलावा इनका एक बहुत महत्वपूर्ण निर्माण है कि इन्होंने शिवलिंग मंदिर निर्माण करवाया था धार में। तो याद रखिएगा धार में जो है यह एक शिवलिंग मंदिर का निर्माण कराने वाले हैं। इसके अलावा इनका अंतिम जो युद्ध था, अंतिम युद्ध हुआ, जो अंतिम युद्ध था वो हुआ चामुंड राज्य से। चामुंड राज से इनका अंतिम युद्ध हुआ और चामुंड राज से युद्ध लड़ते हुए ही इनका देहांत हो गया।
अब जब इनका देहांत हो जाएगा, किससे युद्ध लड़ते हुए हुआ? चामुंड राज से इनका युद्ध लड़ते हुए देहांत हो गया। तो अब यदि देखा जाए तो इनके बाद अब अगले शासक बनने वाले इनके पुत्र राजा भोज, ठीक है। तो राजा भोज अच्छे से पढ़िएगा, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो ये किसके पुत्र हुए? सिंधु राज के पुत्र हुए, ठीक है। और साथ ही इन्होंने जो युद्ध लड़े, जो इनके युद्ध अभियान थे, उन युद्ध अभियानों के कारण ही इन्हें क्या कहा जाता है, इनकी तुलना की जाती है नेपोलियन से। साथ ही इन्हें जो है आपके मालवा का से आपके मालवा का समुद्रगुप्त भी कहा जाता है और समुद्रगुप्त से तुलना भी की जाती है। तो याद रखिएगा, इनकी तुलना समुद्रगुप्त और नेपोलियन से भी की जाती है, इनके साम्राज्य विस्तार साथ ही इनके युद्ध पर। युद्ध पर थोड़ा रुक करके चर्चा करते हैं। पहले सबसे महत्वपूर्ण है कि इन्होंने क्या-क्या निर्माण कार्य कराए थे, क्योंकि स्थापत्य कला में राजा भोज का अस्मरणीय योगदान है। तो सबसे पहले हम इस पर नजर डालते हैं कि इन्होंने निर्माण क्या-क्या करवाए। सबसे पहले इन्होंने एक भोज नगर नामक नगर की स्थापना की, ठीक है। और इस भोज नगर में इन्होंने एक विशाल शिव मंदिर का निर्माण कराया। और यहां पर जो शिवलिंग है वह विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग स्थापित करवाया। तो याद रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग भोजपुर में है, जो वर्तमान आपके रायसेन जिले में आता है। तो याद रखिएगा, भोजपुर नगर बसाया और यहां पर एक शिव मंदिर और शिवलिंग की स्थापना करवाई। यह विश्व का सबसे बड़ा शिवलिंग है। कहा जाता है कि यह मंदिर केवल एक रात में बनाया गया था, एक रात में इसे तैयार किया गया। इसकी जो छत है वह बन नहीं पाई थी और सूर्य की किरण निकल आई, इस कारण से उस दिन जो है उसके कार्य को रोक दिया गया और आधा ही कार्य हमेशा रहा। बाद में वर्तमान पे आप देखेंगे थोड़ा छप्पर बना दिया गया है, लेकिन उसका जो है प्रॉपर आप देखेंगे छत नहीं है, पूरा वह बन नहीं पाया था। तो इसे जो है एक रात में तैयार करवाया गया था। इसे किसने बनवाया था? राजा भोज ने ही इसे बनवाया था। साथ ही राजा भोज ने धार में एक भोजशाला बनवाई। यह भोजशाला एक संस्कृत विश्वविद्यालय था, संस्कृत विद्यालय हुआ करता था। इस संस्कृत विद्यालय में उन्होंने एक सरस्वती मंदिर की निर्माण भी करवाया था, यानी कि सरस्वती मंदिर भी बनवाया था। तो यह भी कहां पर है? धार में ही स्थापित करवाया। साथ ही यदि हम बात करते हैं कि चित्तौड़गढ़ में इन्होंने एक मंदिर निर्माण करवाया है, चतुर्भुज शिव मंदिर, ठीक है। साथ ही इन्होंने एक विशाल बांध का निर्माण कराया था धार में। यहां पर हमने कुछ महत्वपूर्ण बातें समझी कि राजा भोज ने सबसे पहले भोज नगर बसाया था, ठीक है। इसके अलावा भोजपुर नगर बसाया, साथ ही इन्होंने यहाँ शिव मंदिर बनवाया। इस शिव मंदिर में यदि हमने बात की अभी कि विश्व का विश्व का सबसे बड़ा सबसे बड़ा शिवलिंग जो कहां पर है? शिवलिंग जो है वो कहां है बेटा? सबसे बड़ा शिवलिंग यहीं पर स्थापित है विश्व का, ठीक है। इसके अलावा यदि बात की हमने कि इन्होंने भोजपुर में एक विशाल विशाल बांध बनवाया था, ठीक। भोजपुर के अलावा इन्होंने धार में भी यदि हम बात करें तो धार में भी एक बांध का निर्माण कराया था, ठीक है। तो दो निर्माण है यहाँ बांध के, एक आपके भोजपुर में भी है और दूसरा धार में। साथ ही भोजशाला संस्कृत विद्यालय की स्थापना करवाई थी धार में, और इसी मंदिर में ही इन्होंने सरस्वती मंदिर का निर्माण करवाया था। साथ ही इन्होंने चित्तौड़गढ़ में जो है त्रिभुवन शिव मंदिर का निर्माण कराया। अच्छा, त्रिभुवन शिव मंदिर चित्तौड़गढ़ का क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। प्रिंस में पूछा गया था कि त्रिभुवन शिव मंदिर चित्तौड़गढ़ का निर्माण किस शासक ने कराया था, तो यह क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। साथ ही अब इनके दरबार में कुछ विद्वानों को इन्होंने रखा था, साथ ही ये स्वयं भी बहुत बड़े विद्वान थे। इन्होंने जो है उस समय पर जितने भी उनके क्षेत्र में विद्वान थे उनको सम्मानित किया और अपने दरबार पर उन्हें संरक्षण प्रदान किया। कहा जाता है कि इनके दरबार में जितने भी साहित्यकार थे, लेखक थे, वो उस समय के उत्कृष्ट लेखक माने जाते हैं, ठीक। तो उस समय पर यदि बात करें तो इनके दरबार में थे आपके जनजय, इसके अलावा देवसेन। साथ ही इनके दरबार में दो जैन लेखक भी हुए, पहले थे धनपाल और दूसरे हैं प्रभाचंद्र सूरी। धनपाल जो हैं इन्होंने तिलक मंजरी नामक एक ग्रंथ लिखा है। तिलक मंजरी नामक इन्होंने एक बुक लिखी है और इनसे रिलेटेड एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट यह है कि इन्होंने जैन धर्म स्वीकार किया था। इन्होंने जैन धर्म स्वीकार किया था, तो याद रखिएगा। और यह प्रश्न पूछा भी गया है कि राजा भोज के कौन से लेखक ने या उनके दरबार के कौन से विद्वान ने जैन धर्म स्वीकार किया, तो याद रखिएगा वो हैं आपके धनपाल, ठीक। साथ ही प्रभाचंद सूरी भी इनके दरबार में प्रमुख जैन लेखक थे। इसके साथ ही यदि हम बात करते हैं आपके जनंजय और देवसेन भी इनके प्रमुख लेखक थे। मैंने बताया कि यह ये देखा जाए तो यह खुद भी एक विद्वान थे, इन्होंने कई यहाँ पर ग्रंथ लिखे थे। तो उनके ग्रंथों की बात करते हैं तो इन्होंने समरांग गण सूत्र लिखा था जो उस समय पर वास्तुशास्त्र पर आपका बेस्ड था। तो याद रखिएगा आपका वास्तुशास्त्र के लिए इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम है समरांग गण सूत्रधार, ठीक। तो कहा जाता है कि राजा भोज स्वयं एक आर्किटेक्चर थे। देखा जाए, कहा जाता है ये एक बहुत बड़े सिविल इंजीनियर भी थे। इन्होंने जो निर्माण कार्य कराए वो बहुत उत्कृष्ट कृतियां मानी जाती हैं उनके काल की देखा जाए तो स्थापत्य में एक प्रमुख योगदान माना जाता है। तो इन्हों, इन्होंने अपने शासनकाल में बहुत अच्छे निर्माण कार्य कराए, इसलिए कहा जाता है ये बहुत अच्छे आर्किटेक्चर भी थे, ठीक है, आर्किटेक्ट भी थे। साथ ही इन्होंने देखा जाए आर्किटेक्ट होने के साथ साथ ये एक बहुत बड़े इंजीनियर भी थे। इसके अलावा युक्ति कल्पतरु, सरस्वती कंठमर्णम, इसके अलावा श्रृंगार प्रकाश, साथ ही इनके अलावा 23 ग्रंथों की रचना स्वयं राजा भोज ने की थी। तो इनके ग्रंथ याद रखिएगा, समरांगण सूत्रधार, इसके बाद में अपने बारे युक्ति कल्पतरु, फिर आपका सरस्वती कंठमर्णम और आपका श्रृंगार प्रकाश नामक ग्रंथों की इन्होंने रचना की थी। साथ ही यदि हम बात करते हैं इनके युद्ध अभियानों की, तो युद्ध अभियानों में इनका सबसे महत्वपूर्ण युद्ध हुआ चालुक्य शासक से, ठीक है। चालुक्य शासक जो है इनसे भी इनका युद्ध होने वाला है, तो इस पर बात कर लेते हैं बेटा हम। चलिए, अब राजा भोज के युद्ध अभियान समझते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने यदि बात करते हैं युद्ध अभियान पे बात करते हैं, तो सबसे पहले इन्होंने आदि नगर, आदि नगर पर अधिकार कर लिया था। यह कहां हुआ करता था? तत्कालिक उड़ीसा में यह स्थापित हुआ करता था, जहां पर इन्होंने अधिकार कर लिया था। साथ ही इन्होंने चालुक्य शासक, चालुक्य शासक सोमेश्वर को भी, सोमेश्वर से भी युद्ध लड़ा था, ठीक है। तो इन्होंने चालुक्य शासक सोमेश्वर से भी यहाँ पर युद्ध लड़ा है। साथ ही यदि हम बात कर रहे हैं कि आदि नगर जो है, आदि नगर पर भी इन्होंने अधिकार किया था। आदि नगर वर्तमान का आपका उड़ीसा हुआ करता था, तो इनसे भी इन्होंने युद्ध लड़ा था। साथ ही यदि हम बात करते हैं चालुक्य शासक सोमनाथ से इनका युद्ध हुआ, लेकिन इस युद्ध में यह क्या हुए थे? पराजित हुए थे। और यह युद्ध लड़ा गया था आपका एक हजार फोर्टी मतलब वन जीरो फोर सेवन एडी में यह युद्ध लड़ा गया था। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण युद्ध है, कहा जाता है कि इन्होंने चाहमानों को, चाहमानों को पराजित किया था। और कहां के चाहमान? मेवाड़ा के, मेवाड़ा के चाहमानों को इन्होंने पराजित किया था। अब कहना सर इस बात की जानकारी कहां से मिलती कि चाहमानों को पराजित किया था? तो पृथ्वीराज विजय नामक पुस्तक है, पृथ्वीराज विजय, बुक से इस बात की जानकारी मिलती है कि इन्होंने मेवाड़ा के चाहमानों को पराजित किया था। चलिए इसके बाद यदि देखा जाए तो अब संयुक्त सेना इन पर आक्रमण करने वाली है। चालुक्यों की चालुक्यों की जो सेना थी, चालुक्यों की सेना भीम द्वितीय के नेतृत्व पे चल रही थी, वहीं पे लक्ष्मी कर्ण शासक हुए कलचुरी वंश के। इन्होंने संयुक्त रूप से आक्रमण किया 1053 एडी में इन पर, और इस संयुक्त युद्ध में युद्ध लड़ते हुए, याद रखिएगा दोनों की सेना है आपके कलचुरी शासक लक्ष्मीकर्ण की और यहाँ पर आपके चालुक्य शासक भीम, इनके दोनों के संयुक्त सेना ने आक्रमण किया और इसमें ही इनका क्या हुआ था, देहांत हो गया। ठीक है, तो इनका किसमें देहांत हो गया था, इस युद्ध में ही इनका देहांत हो गया था। ठीक, चलिए तो राजा भोज में कुछ महत्वपूर्ण बातें हमने देखी कि सबसे यहाँ पहले यहाँ पर सिंधु राज्य के यह पुत्र थे। साथ ही यदि हमने बात किया कि इनकी तुलना किससे की जाती है, समुद्रगुप्त या नेपोलियन से की जाती है। हमने इनके कुछ युद्ध अभियान भी देखे। सबसे पहले इन्होंने आदिनगर पर अधिकार किया था जो उड़ीसा में था। इसके अलावा चाहमानों यानी मेवाड़ के चाहमान थे उनको पराजित किया था, जिसकी जानकारी हमें कहाँ से मिली है, पृथ्वीराज विजय नामक किताब से मिली है। इसके अलावा चालुक्य शासक सोमेश्वर से भी इनका युद्ध हुआ जिसमें यह पराजित हुए थे। तो पराजित कौन हुए थे, राजा भोज पराजित हुए थे। और राजा भोज पराजित तो हुए और सोमेश्वर ने जो है उस समय पर धार पर लूट की थी। ठीक है, धार जो है, धार नगरी उस समय लूटी गई थी। ठीक है, चलिए तो यहां पर कुछ बातें समझ ली कि कुछ युद्ध थे और इनके कारण इनको क्या कहा जाता है, इनके विजय अभियानों के कारण इनको क्या कहा जाता है, समुद्रगुप्त और नेपोलियन भी कहा जाता है। चलिए साथ ही यदि बात करते हैं कुछ निर्माणों की हमने बात की। सबसे पहले उन्होंने भोज नगर को बसाया है। साथ ही इन्होंने यहाँ पर एक शिव मंदिर बनवाया जिसको वर्तमान पे आपका भोज मंदिर भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा आपका भोजपुर या भोज मंदिर जो है वो बहुत प्रसिद्ध है, सबसे बड़ी यहाँ पर शिवलिंग देखने मिलता है विश्व का। साथ ही यदि बात करते हैं कि आपके भोजपुर में एक विशाल बांध बनवाया था, धार में भी एक बांध बनवाया था। साथ ही इन्होंने जो है भोजशाला संस्कृत विद्यालय खोला है। यहाँ पर इन्होंने सरस्वती मंदिर की स्थापना की है। इनकी पत्नी हुई सालमाली। सालमाली जो है इन्होंने भोपाल में एक मंदिर का निर्माण कराया, सभा मंदिर मंडल का। और बाद में जब कुदसिया बेगम भोपाल पर शासन करेंगी तब इसे तुड़वा करके वह एक मस्जिद का रूप देने वाली हैं। ठीक है, तो सभा मंदिर को तोड़ करके एक मस्जिद का रूप किसने दिया था, कुदसिया बेगम ने दिया था। अब इस वंश के अंतिम शासक होने वाले हैं महलक देव। तो याद रखिएगा इस वंश के अंतिम शासक कौन थे, महलक देव थे। अब महलक देव पर आक्रमण करने वाले हैं उस समय पर आपके अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति आइन उल मुल्क। तो आइन उल मुल्क जो है महलक देव पर आक्रमण करेंगे, महलक देव को पराजित करेंगे और इसी युद्ध में महलक देव पराजित होने के साथ साथ इनकी मृत्यु भी हो जाती है। अब मालवा के क्षेत्र पर जहां पर परमार वंश का शासन हुआ करता था, यह अब दिल्ली सल्तनत के अधीन आ चुकी थी और दिल्ली के सुल्तान हुआ करते थे अलाउद्दीन खिलजी। तो अब यहां दिल्ली सल्तनत का शासन हो गया था मालवा पर। तो याद रखिएगा अंतिम शासक कौन हुए? महलक देव हुए थे यहां पर। चलिए, तो आज की क्लास जो है आपके लिए उपयोगी हो इस बात की मैं कामना करता हूं, उम्मीद करता हूं। आगामी आगामी जितने भी एग्जाम्स हैं, एग्जाम्स में परमार वंश से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएं वो आप सभी से बन जाएं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। आगे हम फिर राजवंशों की सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे, फिर कल मुलाकात करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।